नमस्कार, शो में आपका स्वागत है। नवीनतम विकास में यूक्रेन ने एक नया सेना प्रमुख ऑलेक्जेंडर सिरस्की नियुक्त किया है, जो रूसी सेनाओं के खिलाफ कीव की सफल रक्षा के लिए जाने जाते हैं। अट्ठावन वर्षीय रूसी मूल के जनरल सिरस्की ने 9 फरवरी 2024 को वालेरी ज़ालुज़नी से यूक्रेनी सशस्त्र बलों के कमांडर इन चीफ के रूप में पदभार संभाला। बखमुत की लड़ाई में उनके नेतृत्व के लिए उनकी सराहना की गई है, जो इसकी तीव्र लड़ाई और भारी हताहतों के कारण इसे मांस की चक्की के रूप में वर्णित किया गया है। जब फरवरी 2022 में रूस ने यूक्रेन पर पूर्ण पैमाने पर आक्रमण शुरू किया तो सिरस्की को राजधानी कीव की रक्षा करने का काम सौंपा गया था। उन्होंने शहर और आसपास के क्षेत्रों को सेक्टरों में विभाजित किया और प्रत्येक की निगरानी के लिए स्थानीय जनरलों को नियुक्त किया। ये रणनीति रूसी आक्रमण को विफल करने और कीव पर कब्जा रोकने में सफल साबित हुई। सेना प्रमुख के रूप में सिरस्की की नियुक्ति को रूस के खिलाफ चल रहे युद्ध में यूक्रेन की सेना का नेतृत्व करने की उनकी क्षमता में विश्वास के संकेत के रूप में देखा जा रहा है। वह अपनी रणनीतिक सोच, नवीन रणनीति और अपने सैनिकों को प्रेरित करने की क्षमता के लिए जाने जाते हैं। सिरस्की के नेतृत्व में यूक्रेन को देश की अपनी सफल रक्षा जारी रखने और अंततः रूसी सेनाओं को अपने क्षेत्र से बाहर धकेलने की उम्मीद है।